So welcome to Tarun IAS, my name is Rohit Kumar. आज 6 जनवरी 2023 है और आज का एक आर्टिकल से द हिंदू का जो green promises, आप समझ में आ गया होगा green promises क्या होता है। दरअसल ये green hydrogen gas से संबंधित बात कर रहा है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि जिस प्रकार से हमारा climate change हो रहे हैं, global warming बढ़ रहे हैं दिन पर दिन, ऐसे स्थिति में किसी भी राष्ट्र के लिए, किसी भी देश के लिए ग्रीन इकोनॉमिक्स का अपनाना बहुत जरूरी है। green economy हमारे लिए आज बहुत ही महत्वपूर्ण एक तरीके से स्टेप होना चाहिए। चलिए चर्चा करते हैं कि आखिर green promises है क्या, और green promises से संबंधित हर चीजों पर हम बात करेंगे जैसा कि आर्टिकल में कहा गया है। सबसे पहले आप समझिए कि green hydrogen क्या होता है, क्योंकि ये ओवरऑल अगर बात किया जाए तो hydrogen से संबंधित भी इस आर्टिकल में मेंशन किया है। green hydrogen कहा जाता है कि it is a gas produced by splitting water into hydrogen and oxygen. आपको पता होगा कि वाटर में hydrogen और ऑक्सीजन होता है। वाटर का फॉर्मूला H2O होता है, आप सभी को पता है H2O अर्थात hydrogen प्लस ऑक्सीजन। तो यहां पर hydrogen और ऑक्सीजन को स्प्लिटिंग किया जाता है इलेक्ट्रोलाइजर के द्वारा और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है इसके माध्यम से। एक तरीके से renewable energy सोर्सेस के माध्यम से ये होगा। मतलब हम hydrogen gas बनाने की बात की जा रही है, H2 energy बनाने की बात की जा रही है, लेकिन थोड़ा सा महंगा। ये समझ सकते हैं। Hydrogen की अगर हम बात करें, यहां पर इसकी ऑब्जेक्टिव बात करें, मिनिस्ट्री ऑफ renewable energy के द्वारा ये बनाया गया है। ये जो hydrogen gas से संबंधित जो भी स्कीम है, इकोनॉमी से संबंधित जो स्कीम है, ये ministry of new renewable energy के द्वारा चलाया जाएगा। इसके अंदर के जो कंपोनेंट है कि सबसे पहले डीकार्बनाइज एनर्जी है ये, मतलब इसमें कार्बन नहीं है, कार्बन का एमिशन नहीं होगा आपका, इंडस्ट्री हो या मोबिलिटी वाले सेक्टर के अंदर में हो। इंडिजीनियस होगा, मैन्युफैक्चरिंग भारत के अंदर में ही इसकी मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी। और साथ-साथ में एक अपॉर्चुनिटी भी होगा कि कल का अगर hydrogen हमने अच्छा खासा प्रोडक्शन करने लगा तो हम इसे एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, है ना। काफी एक्सपेक्टेड है 2030 तक ऐसा माना जाता है 1 लाख करोड़ के fossil fuels इंपोर्ट की सेविंग होगी। जैसा कि हम लोग कोयला को भारत में इंपोर्ट करते हैं, तो अगर hydrogen gas के आने से fossil fuel जो हम इंपोर्ट करते हैं वो कम से कम 1 लाख करोड़ का fossil fuels हमें बच जाएगा, सेविंग्स हो जाएगा, हमें इंपोर्ट पर निर्भर करने की आवश्यकता नहीं है। और करीब करीब 50 मिलियन अगर टन की बात किया जाए एनुअल, अगर इमिशन जो होता था कार्बन डाइऑक्साइड का वो भी कम हो जाएगा। कंपोनेंट की बात किया जाए तो इसके लिए साइट नामक प्रोग्राम भी चलाया गया है और strategic interventions green hydrogen transition programme, है ना। उसी प्रकार से strategic hydrogen innovations partnership नामक प्रोग्राम ट्रिपल पी और आर एन डी के तहत पर, तो बहुत सारे काम और बहुत सारे चीजें इस पर चलाए जा रहे हैं।
चर्चा करते हैं यहां पर सबसे पहले कि, अ, आर्टिकल्स में और क्या-क्या मेंशन किया गया। दरअसल आर्टिकल में कहा गया है कि हमारी Union Cabinet ने इस बात का क्लियर किया है कि 17,490 करोड़ का भारत के अंदर में national green hydrogen, national green hydrogen mission चलाया जाएगा। और ये national, national green hydrogen mission का मेन एम और एम्बिशन ये होगा कि किस प्रकार से हम लोग भारत के अंदर में renewable energy से हम hydrogen को प्रोड्यूस करें, hydrogen का प्रोडक्शन करें। आप सभी को पता होगा कि hydrogen जो है एक इसेंशियल आपका इंडस्ट्रियल फ्यूल है, जिसके माध्यम से आप इसको प्रोड्यूस करने के बाद ammonia हुआ, steel में, सीमेंट में, हर जगह इसका प्रयोग कर सकते हैं। फ्यूल सेल के अंदर में आप कह सकते हैं बसेस, कारें, हर चीज को चलाने में hydrogen फ्यूल्स बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दे सकता है। इससे कार्बन का भी इमिशन नहीं होगा, है ना, global warming भी से हम बच जाएंगे। फिर भी अगर देखा जाए तो सबसे चीपेस्ट वे की अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो fossil fuel सबसे आसान होता है, लेकिन जिस प्रकार से कोयला और natural gas का हम प्रयोग जब हम करते हैं तो उसमें कार्बन का इमिशन बहुत ज्यादा होता है और परिणाम ये होगा कि global warming की स्थिति उत्पन्न होगी, climate change होंगे, छोटे-मोटे आइलैंड सबमर्ज हो जाएंगे, नए-नए वायरस का जन्म होगा। परिणाम ये होगा कि नेचर पर इसका बुरा प्रभाव और प्रकृति खतरे में पड़ सकती है। इन सभी को मद्देनजर रखते हुए हमारा दायित्व है, राष्ट्र का दायित्व है कि green economy की तरफ जाया जाए। तो इसी कंसर्न को लेकर global warming जैसी और सारे स्थिति को उत्पन्न हो सकता है, तो हमें एनर्जी का सोर्स रिन्यूएबल की तरफ जाना होगा। नेचुरल रिसोर्सेस को जैसे खास करके हम बोले तो fossil fuel से अलग हटकर काम करने की जरूरत है। 0.9 से लेकर 1.5 डॉलर के बीच में एक किलोग्राम hydrogen को उत्पादन करने में लगता है। 0.9 डॉलर से लेकर 1.5 ग्राम आपको लगेगा, है ना, अगर आप कोयला से hydrogen को निकालते हैं तो। 3.5 से लेकर 5.4 पर केजी प्रोड्यूस होता है renewable energy सोर्सेज से। सस्ता है hydrogen gas, अगर हम कोयला से निकालते हैं तो 0.9 से लेकर 1.5 डॉलर में आ जाएगा, लेकिन 3.5 से लेकर 5.5 डॉलर पर केजी अगर आप renewable energy से, तो महंगा है, लेकिन global warming का भी तो कंसर्न होना चाहिए। तो सोलर पावर टैरिफिक भारत के अंदर में बहुत तेजी से बढ़ाया जा रहा है। कोयला से हम लोग अभी भी नीचे हैं, ज्यादातर हमारी एनर्जी कोयला पर ही डिपेंडेंट है। तो इसीलिए हमारे देश के अंदर में, अ, national green hydrogen mission चलाने की बात की जा रही है, जिसके माध्यम से इन्वायरमेंट, इंडस्ट्रियल की इंडस्ट्री वाले लोग, इंफ्रास्ट्रक्चर, हर तरीके से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हम इसे प्रोड्यूस करें। National green, national green hydrogen mission commit किया है फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ये।
है ना। अभी हालांकि अभी जो हम लोग निकालते हैं, हम लोग वाटर को स्प्लिट करके निकालते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया कि hydrogen और ऑक्सीजन को अलग कर देते हैं वाटर से स्प्लिटिंग करके, है ना, उसमें भी एनर्जी आपको लगती है, वो भी इलेक्ट्रोलाइजर के द्वारा। लेकिन 2030 में जो हमारा गोल है कि एटलीस्ट 5 मिलियन मैट्रिक टन जो है हम लोग एनुअल ग्रीन हाउस गैसेस को प्रोड्यूस करेंगे। इलेक्ट्रोलाइजर कैपेसिटी 60 से 10 गीगावाट वाला होगा और 125 गीगावाट का जो renewable energy पर खर्चा होगा। मतलब सिंपल सी बात कहने का तात्पर्य यह है कि इसमें यह कहा जा रहा है कि आप hydrogen जो है एच टू ओ निकालो आप, है ना। अब यहां पर यह भी चीजें हैं कि green, green hydrogen because of the entitle of the expenses, है ना, काफी एक्सपेंसेस है। करंटली में अगर देखा जाए तो 1% less than global hydrogen production है आपका पूरी भारत के अंदर में। इंडिया का मेन मकसद है कि it became to global industrial hub और आपका एक्सपोर्ट भी किया जाए, मतलब हम इतना hydrogen को प्रोड्यूस करें कि हम दुनिया में इसे एक्सपोर्ट भी करें, है ना, एक तरीके से ग्लोबल हब बन जाए, है ना, भारत के अंदर में। इस पर काम की जा रही है। While this is roth ambitions, ये भारत का एम्बिशन है। India track record to becoming to high technology manufacturing hub raises doubt whether this achieve by 2030। और ये कहा रहा है कि ये जितने भी हमने टारगेट किया है 2030 तक हम इसे पूरा कर लेंगे। डिस्पाइट पॉलिसी भारत के अंदर में उतना बेहतर नहीं, India is not manage to be a net exporter of the solar cell, semiconductor और विंड पावर कंपोनेंट, लेकिन इसके बावजूद भी भारत ने इस प्रकार के एम्बिशियस प्लान लाए हैं और सौभाग्य है कि ये, आ, इस पर काम हो रहा है और आने वाले कल 2030 तक भारत जो है hydrogen gas में अपना बेहतर स्थान प्राप्त कर लेगा। तो ये hydrogen gas से संबंधित आर्टिकल द हिंदू का था जो कि हमने यहां पर मेंशन किया। मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में। So thank you very much. इस चैनल पर बने रहें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको टाइम टू टाइम आपको खबर मिलता रहे। So thank you very much to.